Welcome to quickacademy of video editing. मैं हूं samreshagrawal। इस ट्यूटोरियल में हम लोग सीखने वाले हैं Premiere pro में वर्टिकल रिजोल्यूशन प्रीव्यू कैसे बनाएंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी ज़माना रील्स, स्टेटस और स्टोरी का है और रील और स्टेटस स्टोरी हम लोग जो देखते हैं वो मोबाइल डिवाइस पर देखते हैं। मोबाइल डिवाइस का जो रिजोल्यूशन होता है वो वर्टिकल रिजोल्यूशन होता है। इस रिजोल्यूशन को हम लोग को प्रीमियर में बनाना है, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, प्रीमियर में जाने के बाद में आपको यहाँ पर सीक्वेंस का जो विंडो है उसको सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करने के बाद आप मेनू में जाएंगे, यहाँ पर आपको सीक्वेंस का ऑप्शन दिखाई देगा। सीक्वेंस के ऑप्शन को क्लिक करने के बाद सीक्वेंस सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा। सीक्वेंस सेटिंग को ओपन करेंगे तो यहाँ पर सीक्वेंस सेटिंग विंडो दिखाई देगी। सीक्वेंस सेटिंग विंडो में यहाँ पर आपको फ्रेम साइज का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें आपको डिफॉल्ट में 1920 1080 का रिजोल्यूशन दिखाई देगा। यहाँ पर आपको दिख रहा है कि 1920 ये हॉरिजॉन्टल फ्रेम साइज है और वर्टिकल फ्रेम साइज 1080 है। तो हमें क्योंकि मोबाइल के लिए वर्टिकल रिजोल्यूशन बनाना है तो हम यहाँ पर इसका एग्जैक्टली उल्टा कर देंगे। यहाँ पर हम हॉरिजॉन्टल में 1080 लिख देंगे और वर्टिकल में हम लोग 1920 लिख देंगे, जिससे कि ये रिजोल्यूशन उल्टा हो जाएगा। और उसके बाद आप इस विंडो पे ओके में आके ओके कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर एक वार्निंग मैसेज आएगा, इसको ओके कर देंगे तो आप देख सकते हैं कि आपका जो प्रीव्यू था वो अभी यहाँ पर वर्टिकल बन गया है। उसके बाद क्योंकि ये वर्टिकल रिजोल्यूशन बनने की वजह से आपको यहाँ पर प्रीव्यू छोटा दिखाई दे रहा है, तो Premiere pro में आप वर्कस्पेस के एरिया में जाएंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया हुआ है वर्टिकल, इस पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आप देखेंगे आपका वर्कस्पेस जो है वो बदल गया है और आपको जो प्रीव्यू दिखाई दे रहा है वो काफ़ी अच्छे से दिखाई दे रहा है। उसके बाद आप, आप आपकी वीडियो को जैसा भी एडिट करना चाहते हैं वैसा आप एडिट कर सकते हैं। इस तरीके से आप Premiere pro में मोबाइल के लिए वर्टिकल रिजोल्यूशन बना सकते हैं।